करने वाली हो सकते हो आप देख सकते हैं यह बहुत रॉफ डैमेज है और तो इसमें हम स्टेप कर देंगे मतलब मल्टि स्टेप कर देंगे तो सबसे पहले हम एयर टो एयर फ्रेंट के हैर को डिवाइट कर लेंगे सेक्षन निकाल लेंगे वैसे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड चैनल कर सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट काना मत बुलना और आप मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्ट्राग्राम फेस्बूक और टिक टॉक पर भी अफकॉर्स और अभी तक आपने मेरी मुस्किल वीडियो नहीं देखिए तो देख लीजे मेरे रियल लाइ चाहिए और याद रखे इस वीडियो में मैं तोड़ा लेंथ चोटा बताऊंगी क्योंकि मेरे क्लाइंट को हेर शॉट चाहिए तो सब जितना आपको क्लाइंट बोले इतना शॉट चाहिए ना उसके अकॉर्डिंग आप वन इंच लॉंग रखिए ताकि जब हम यू और करें तो बहुत ज्यादा शॉट ना हो जाए तो मेरी क्लाइंट को इससे भी शॉट हेर चाहिए लेकिन मैं एक इंच रखके ही इसको कटिंग कर रही हूं आप हम बॉक्स सिस्टम से निकालेंगे सेक्शन सबसे पहले आप देखो मैंने लेफ्ट कर निकाल दिया राइट कर केट करेंगे और यह कटिंग बहुत ब्यूटिफूल लगता यह कटिंग आप उसमें दो थीक बहुत ब्यूटीफूल लगता है प्लसा को आपको अगर फीन तो इस तरीके से मैंने एक या शिपाण बना लिया था नीचे इसके बाद मैं एक सीधा 90 डिग्री ले जाओंगी हेर को सारे हेर को जो हेर छूट रही है वो कोई प्रॉब्लम नहीं छूट जाएगी एंड हमें बेस्लाइन मिल जाएगा आप देखो एक बेस्लाइन मिल गया उसके अकॉर्डिंगा उपर के हेर को कट कर देंगे यह देखिए यहां पर देख स चूट रही है देखिए मैं पकड़ लिए उसे हमें एजब बेस लेना है और उसके अकॉर्डिंग पूरे हेर को कट कर देना है खुद बहुत अच्छे से डिजाइन बन जाता है इसी को बोलते है स्टेप्स कर वैसे मुझे आप देख सकते हो बेसलाइन आपको दिख रहा ह है तो मुझे आप बिलकुल इगनोर करना विकास मेरी थोड़ी खराब चल रही है मेरे फेस भी देखके आप समझ रहे हों कि और बहुत ज़्यादा भी हूं विकास पालर में थोड़ा सा काम भी जाता है तो इस तरीके से हम छोड़ेंगे यह देखिए कितनी मेरे क्लाइन भी काफी हैपी हो गई थी अपने कटिंग से और देखिए सेम तरीके से ही मैं कॉम कर रही हूं और बेस जब आप पकड़ लेती हो तो आपको फिस उतना ज्यादा जरूवत नहीं पड़ता यह देखिए यह पर बेस आपको दिग गया ना आपको इसली दिख होगे मेरे हाथों को देखिए अब उसी के अकॉर्डिंग हम हैर को कट कर लेंगे और सीधा सीधी हमें 90 डिग्री में कट कर देना है इसका और यह एकदम तरीका है थोड़ा तरीका है कि पहले आप 45 डिग्री लो फिर 90 डिग्री लो फिर 135 लो बट मैं बोलूंगी 20 डिग्री लो सारे हैर को एक साथ अगर आप एक साथ नहीं पकड़ पारे हो तो दो सेक्षिन आप डिवाइट करके भी कर सकते हो तो यह देखिए फिर से मैं यहां पर उपर में कॉम कर रही हूं और लास्ट हमारी जो लेंथ है उसके अकॉर्डिंग हम कट कर देंगे यह यहां पर दो सेक्षिन को हमने कर लिया है अब तीसरा सेक्षिन को करना है और एक बात गाइस जब आपको आपकी तीनों सेक्षिन कंपलीट हो जाए तो आपको बैक में या तो भी शेप दे देना है या तो यू शेप देना है मैंने भी शेप दिया था बट मेरी स्टूडि कर रही थी तो वह चीज वह रिकार्ड नहीं कर पाई जब मैं भी बना रही थी आइमीन पूरे हेर को कट करने के बाद जब आपको शेप देना है आप में दूसरी वीडियो देख लेना लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बाइट कर दोंगे किस तरीके से यू भी बनाना है आपके जो भी डाउट से वह क्लेर हो जाएंगे तो सेम प्रोसेस से मैं इस तरह के हेर को भी कट कर लूँगी यह देखिए यहां भी हमें बेसलाइन काफी इसली मिल जाएगा मिल गया बेसलाइन अब उसके कोडिंग हेर कट कर देनी है हेर कट आपको देखने में टफ लग होगे तो आप नॉर्मल हो जाओगे ठीक है तो यह नॉर्मल बात होती है नैच्रल होता यह तो फिर से हम एक बार हेर को अच्छे से कॉम कर लेंगे और फिर से स्प्क जाएंगे बेसलाइन लेते हुए कट कर देना है और अपको ध्यान में रखना है कि हेर जितना तो इस तरीके से यहां पर मैंने कटिंग कर लिया है और बस इसको कॉम करके ना एक दम लाइट यू या भी आप बना दो जो भी हेर कट मैं आपको दीख रहा है इसी के बाद आपको करना है लेकिन इनको और भी शॉर्ट चाहिए था तो फिर से एक बर हम कटिंग करेंगे सेम से करेंगे यह देखिए सेम प्रोसेस मैं कर रही हूं ताकि इनको और भी लेयर चाहिए तो अब हम क्या करेंगे 90 डिग्री था ना अब थोड़ा सा 120 डिग्री ले लेंगे यह देखिए आप देख सकते हो सामने के तरफ थोड़ा मैंने 120 कर दिया है तो कट जो है अब और ज को खुझ से उसको सेट कर देना है कि आपके क्लाइंट खूस हो जाए उनको जैसे कटिंग चाहिए थे वह कटिंग आ जाए क्योंकि उनको पता होता है कि उन्होंने पहले कट कर वाया था तो उनका ऐसा कट हो सकता है तो आप ध्यान में रखे यह काम करिएगा और यहां पर मैं थोड़ा सा शॉर्ट कर रही हूं लेकिन उपर से नीचे से नहीं नीचे से सॉर्ट करने से हैर शॉर्ट हो जाएगा तो ध्यान रखना है इस चीज़ को और अभी इनके बाल जो है वो गीले थे इसके बाद यहां पर आप यह कट देख सकते हो यहां पर मैंने भी बना जाता है तो मैं थोड़ा सा ध्यान में इस बात को रखोंगी और उसी के अकॉर्डिंग करूंगी कि बहुत ज्यादा फेस में भी नहीं आना चाहिए लेकिन बहुत ज्यादा शॉर्ड भी नहीं करना है ठीक है नॉर्मल लेंद्ट रखना है अगर क्लाइंट से पूछोंग कोई भी फेस्टिवल्स में तो इस तरीकिसे फ्रंट के हेर को मैंने बना लिया है आप देख सकते हो ए बना लिया है ताकि लेफ्ट के लेफ्ट और राइट की राइट की लेफ्ट में चाहिए कितना अटकती हूं यार इसके बाद उसी हेर के अकॉर्डिंग हम लेजर कट क कर दूंगी तो यह लेफ्ट में दे रही हूं विकाज इनकी हेर जो है वह सौट है लेजर में है थोड़ी लॉंग में कटती है तो मैं लेफ्ट इसली कर रही हूं ताकि थोड़ा शौट में हो तो अब थोड़ा सा और शौट करेंगे जो हमारे क्राउन एडिया के हेर थे उसके अकॉर्डिंग यह हेर शौट होनी चाहिए तभी आपकी हेर कटिंग परफेक्ट आती है वरना फी परफेक्ट नहीं आ पाएगी सेम कटिंग मैं इस तरह भी कर लूंगी सेम प्रॉसस से ताकि दोनों मतलब फ्रंट के हेर बैक के बैक में जब जाए तो बिल्कूल ऐ इसा दिखे कि एक साथ हेर कट हुआ है तो इस तरीके सापको शेप कर देना है यहां पर देखे मैं लेंथ निकाल रही हूं इनकी और हो गया कट थाना थोड़ा इजी थोड़ा इस नहीं यह बहुत ईजी था अगर तिसको सीखना थोड़ा भी आपक एच कर लोगे ना तो केले में सोड़ा देखे साथ हमिए घाच जगलप कर देक साथ हो तो था अर्भी आजी यहां थ theo हम पiyorsun कि यह कि बहुत देखे से खलवा की नहीं है तो एक भी ऊपक एंक एक एलगगे साथ हम झाल नहीं हो इस बहुत दोबसाई हम मैं तो एक साथ हम झालन negative झाको बहुत द